जी हाँ, नमस्कार मित्रों, आज है फोर्टीन दिसंबर मंगलवार और UPSC prelims को अभी पाँच महीने और तेईस दिन ही बचे हैं। मुद्दा यह है कि आज इंडियन एक्सप्रेस में एग्जाम के लिए काम की चीज़ें क्या थी। वैसे मुद्दे काम के तो कम ही थे, लेकिन खैर अभी ज़बरदस्ती वीडियो बनाना है तो कुछ निकालते हैं। Environment related some current affairs कि यूएनएससी में क्लाइमेट चेंज की चर्चा के लिए एक परमानेंट इंस्टीट्यूशन संस्था बने, उस पर रशिया ने वीटो किया और भारत ने भी विरोध किया। ऐसा क्यों? सुप्रीम कोर्ट का कुछ जजमेंट है कि Great Indian Bustard पक्षी को बचाने के लिए राजस्थान और गुजरात में ये सोलर और विंड की सब इलेक्ट्रिसिटी वाली केबल अंडरग्राउंड बिछाई जाए, तो इस पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को क्यों ऐतराज़ है? Elon Musk बना time person of the year और Harnaaz Sandhu बनी मिस यूनिवर्स। ये सब देखते हैं। तो पहले एनवायरनमेंट वर्सेस डेवलपमेंट। कुल मिलाकर मुद्दा यह है कि Great Indian Bustard पक्षी, पहले भी एक आध रिपोर्ट ऐसा आया था, शायद सरकार ने ही पार्लियामेंट में जवाब दिया था कि कितने सारे पक्षी इलेक्ट्रिसिटी लाइन के चलते वहाँ वो टकरा जाते हैं और मर जाते हैं। इस पर सुप्रीम कोर्ट ने कुछ जजमेंट दिया था कि गुजरात और राजस्थान के उन इलाके जहाँ Great Indian Bustard पक्षी पाया जाता है, वहाँ पर ये इलेक्ट्रिसिटी की लाइनें ओवरग्राउंड नहीं होनी चाहिए, भूगर्भ में होनी चाहिए, अंडरग्राउंड होनी चाहिए। तो ऐसा सुप्रीम कोर्ट का ये जजमेंट आया था, लेकिन इस पर यूनियन गवर्नमेंट ने सुप्रीम कोर्ट को रिक्वेस्ट की है, विनती की है कि आप इसको चेंज कर दीजिए ये जजमेंट को, क्योंकि ये करीब 80,000 स्क्वायर किलोमीटर का एरिया बनता है जहाँ इधर उधर ये पक्षी पाए जाते हैं। इतने बड़े इलाके में economically not possible to dig up so many underground electricity lines. और ख़ासकर ये पक्षी तो उस पूरे 80,000 स्क्वायर किलोमीटर एरिया के अंदर हार्डली वन परसेंट एरिया ऐसा है जहाँ पर वो असल में पाया जाता है, तो उसके लिए पूरे 99% और को क्यों अंडरग्राउंड लाइन बिछानी है। और ऐसी ये 700-800 किलोवाट की जो इलेक्ट्रिसिटी लाइंस होती हैं वो अंडरग्राउंड नहीं बिछाई जा सकती, ऐसा कोई वायर बनाने वाला मैन्युफैक्चरर भी नहीं है दुनिया में। और ये सब करने बैठे तो हमने जो UNFCCC में सोलर एनर्जी, विंड एनर्जी के अलग अलग टारगेट बनाए थे वो सब हासिल करने में मुश्किल होगी। तो ये सब क्या हुआ, एनवायरनमेंट, बायोडाइवर्सिटी को प्रोटेक्ट करना है, साथ ही साथ इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी चाहिए, इलेक्ट्रिसिटी भी पहुंचानी है वगैरह। दूसरा ये एक ऐसा ही मुद्दा पॉल्यूशन क्लाइमेट चेंज के बारे में। <clears throat> मामला ये था कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में क्लाइमेट चेंज की चर्चा के लिए अलग से कुछ छोटे से एजेंसी, ऑर्गेनाइजेशन, स्पेस बनाई जाए, ऐसा आयरलैंड, नाइजीरिया वगैरह देशों ने कुछ प्रपोजल डाला। उस पर रशिया ने वीटो कर दिया कि ऐसा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। भारत ने भी अगेंस्ट में वोट कर दिया कि ऐसा कुछ यूएनएससी में नया परमानेंट स्पेस बनाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि UNFCCC में सफिशिएंट स्पेस मिलती है सभी देशों को अपनी बात रखने के लिए कि क्लाइमेट चेंज से क्या हो रहा है। इंटरेस्टिंगली जब इंडिया और रशिया ने अगेंस्ट में वोट किया, चाइना ने वो एबसेंट रहा उसमें से, उसने हाँ या ना कुछ भी नहीं बोला, गैर हाजिरी दिखाई। वो शायद इसलिए होगा कि उसको हमने आगे भी पढ़ा था, अमेरिका और यूरोप के साथ सब ट्रेड डील करवानी है तो वहाँ की वो सब वोक मीडिया ज़रा राजी रहे, और वैसे भी वुहान कोरोना वायरस के चलते जो नेगेटिव पीआर पब्लिसिटी है तो और उसे वापस चर्चा में नहीं आना होगा इसलिए। और उसने सोचा होगा कि अगर रशिया वीटो करेगा तो अपने आप ये संस्था तो बनने ही वाली नहीं है, तो मेरे को और बोल के अपनी नेगेटिव पब्लिसिटी क्यों बढ़ानी है। तो मतलब चाइना ने सोच विचार कर एब्सटेन किया उसमें। हाँ, तो ये भी सब environment pollution and some international diplomacy वगैरह। आगे बढ़ते हैं Economy. आज इंडियन एक्सप्रेस ने 500 लाइन की एक एक्सप्लेन सीरीज बनाई है Co-Lending, जो कि असल में एक लाइन का ही मुद्दा है। बात ऐसी है कि सपोज किसी किसान को ट्रैक्टर खरीदना हो तो वो बैंक से 5 लाख लोन ले, ये मन्नापुरम फाइनेंस वाला उसको 2 लाख लोन ले, और ऐसा करके मान लीजिए वो 7 लाख का लोन ले ले। तो ये जो काम हुआ उसको हम कहते हैं Co-Lending या को ओरिजिनेशन ऑफ लोन्स। प्रश्न, किसान ऐसा क्यों करे? कुछ अलग-अलग कारण होते हैं। शायद कि बैंक वाला उसकी क्रेडिट हिस्ट्री देखते हुए उसको 5 लाख से ज़्यादा ना देना चाहता हो, या फिर कि किसान ऐसे गांव में रहता है जहां पर बैंक की ब्रांच नहीं है, लेकिन मन्नापुरम फाइनेंस वाला उसका एजेंट हर हफ्ते आके सब ऐसे फॉर्म बांटता है, लोगों से मिलता है। तो बैंक जिसके पास शायद नेटवर्क और ब्रांच कम हो, वो एनबीएफसी कंपनियों के साथ टाई अप करके ऐसे सब लोन प्रोडक्ट बेचती है, जिसको हम को ओरिजिनेशन या Co-Lending कहते हैं। अब इसमें बैंक ने कितना लोन दिया किसान को? 5 लाख, तो वो बैंक के प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग कोटा में गिना जाता है। तो भाई ये एक दो लाइन का ही मुद्दा है, 500 लाइन की एक्सप्लेन सीरीज इंडियन एक्सप्रेस को क्यों बनानी पड़ी वो मुझे समझ नहीं आ रहा है। उसी तरह नवंबर में इन्फ्लेशन बढ़ के 4.91% हो गया। हालांकि सरकार ने तो डीजल पेट्रोल पे एक्साइज ड्यूटी कम की थी, उसकी सब चर्चा विश्लेषण हम पढ़ने नहीं बैठेंगे, मैंने आपको आगे भी बताया था। Economic Survey आने दो अगले साल का, पूरे साल का वो ट्रेंड दिखाएगा तो देखेंगे। फिर एक शब्द चर्चा में है क्यू कॉमर्स या Quick Commerce. ये Quick Commerce क्या होता है? जैसे स्विगी जोमेटो में उनके डिलीवरी बॉय आप कुछ स्टेशनरी मंगवानी है या अपना स्पीड पोस्ट भिजवाना है तो वो सारे काम आपको करके दे, ऐसी उन्होंने फैसिलिटी बनाई थी। तो ऐसी चीज़ें कि जहाँ पर आप कुछ चीज़ ऑर्डर करें और 10 से 30 मिनट में ही घर पे आ जाए, कि वो डिलीवरी बॉय वो कहीं दुकान से ख़रीद के लेकर आए, आपको पेन पेंसिल चाहिए ऐसा, तो वो चीज़ को कहते हैं क्यू कॉमर्स या Quick Commerce. ग्रोफर जो कि ग्रोसरी डिलीवरी का काम करता था, लेकिन उसे लगा कि मैं अपने बिजनेस को ऐसे रीब्रांड करूंगा, तो वो ब्लिंकिट बना के ला रहा है वगैरह। But anyways individual example not so greatly important. एक आध लाइन में पता होना चाहिए कि क्यू कॉमर्स क्या है।
फिर कुछ आगे हम बढ़े न्यूज़पेपर में page six seven columns. Diego Maradona जो कि एक फुटबॉलर था, उसकी घड़ी किसी ने चुराई थी और आसाम से मिली, वो हम पढ़ने नहीं बैठेंगे। क्यों? क्योंकि अपना रूल नंबर फाइव क्या था, एक था टाइगर जेम्स बॉन्ड की Current Affairs हमारे लिए काम की नहीं। फिर इंटरनेशनल रिलेशन डिफेंस में राजा मोहन ने आज लिखा है इंडिया और यूके के रिश्ते। अब कुल मिलाकर लंबी चौड़ी जो बात है उसमें यह है कि ब्रिटेन दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी Economy अर्थव्यवस्था है, संयुक्त राष्ट्र में परमानेंट मेंबर है, स्थायी सदस्य, बड़ा फाइनेंशियल सेंटर है, वहाँ पर हायर एजुकेशन और टेक्नोलॉजी का भी बहुत ज़्यादा ये सब ऑक्सफोर्ड और दे दैट काम चलते रहता है। तो भारत अगर उससे साथ ज़्यादा कोलेबरेशन करे on technology development, trade relationship, तो हमें फ़ायदा होगा। उसमें ऐसा नया कुछ नहीं जो आप पहले से नहीं जानते। उसने बहुत सारे रैंकिंग दे दिए हैं कि ब्रिटेन इधर नंबर वन है, उधर नंबर पाँच है, वो सारे रैंकिंग अपने लिए काम के नहीं। कुल मिलाकर बात इतनी थी। But of course to improve your English you should read the column, ये वाले लिंक पे आपको मिल जाएगी। फिर एक खास न्यूज़पेपर जिसके हिसाब से श्रीलंका के प्रेसिडेंट गोटाबाया राजापक्षा, पूरी दुनिया उनके इर्द गिर्द घूमती है और वो दुनिया के महानतम नेता है, लेकिन श्रीलंका में पैसा खत्म हो गया है सरकार के पास, तो संसद को छोड़ के वो सिंगापुर भाग गए। वहाँ शायद लोन में पैसा कहीं से उठाना होगा, ऐसे बड़े लीडर से, दूसरे देश के नेताओं से बात करनी होगी वगैरह। हम पढ़ने नहीं बैठेंगे फॉर द सिंपल रीजन, एक था tiger James Bond, news not important. चीन का Belt and Road Initiative, Asia और यूरोप में rail road infrastructure, connectivity, port infrastructure, ये सब बेहतर करने के लिए वो अलग-अलग गरीब देशों को ढेर सारा लोन में पैसा देता है। लेकिन क्योंकि कोरोना के चलते ज़्यादातर देश वो लोन वापस नहीं कर पाएंगे और parallelly America under president Joe Biden build better back या बिल्ड बैक बेटर ऐसी कुछ वो नई चीज़ लेकर आ रहे हैं। तो चीन ने जो पहले लोन देता था उसकी साइज़ धीरे धीरे अब कम हो रही है, ऐसा एक नया रिपोर्ट। खैर वो भी बहुत जानने लायक नहीं, वो तो पहले भी हमने देखा था कि कैसे अब वो धीरे धीरे Belt Road Initiative फीका पड़ रहा है। पेज सिक्स सेवन पर और भी कॉलम थे, वही सब हिंदू मुस्लिम असर रिपोर्ट और उस हिसाब से बच्चों का पढ़ाई लिखाई कम हो रही है और सिलेबस में ये चेंज करे फलाडिम का, वो सब हम पहले भी देख चुके हैं। कुछ नया दिल बाग बाग हो जाए ऐसी कोई कॉलम थी नहीं। पॉलिटी के समाचार, क्योंकि संसद सत्र में तो स्वाभाविक कुछ ना कुछ आते रहेगा। अब उसमें एक narcotic drug and psychotropic substances act, वो क्या है हम पहले भी पढ़ चुके हैं, नशीले द्रव्यों की सब इस्तेमाल और तस्करी से लड़ने के लिए कानून है। उसमें एक कुछ साल पहले सरकार ने कुछ सुधार किए थे, लेकिन उसमें एक क्लरिकल टाइपिंग एरर रह गया था, जिससे कुछ मामला ऐसा हुआ कि अगर कोई आदमी नार्को स्मगलिंग को फाइनेंस करे तो उसको सज़ा होगी कि नहीं, या ज़्यादा सज़ा या कम सज़ा, वो वाली जो चीज़ थी वो कंप्यूटर पे टाइपिंग करते वक्त शायद क्लर्क से डिलीट हो गई होगी। तो ऐसा एक था आदमी जो नार्को स्मगलिंग को फाइनेंस करता था, मतलब ऐसी जीप ले जानी हो या वो स्मगलर को होटल में रुकना, उसका सब वो इंतजाम और पैसा दिलवाता था, उसे कोर्ट ने छोड़ दिया क्योंकि वो सेक्शन ही डिलीट हो गया था। तो अब वापस उसको ला रहे हैं और वो पुरानी तारीख से लागू किया जाए ताकि ऐसे जो सौ लोग कोर्ट से छूट गए थे उनको वापस पकड़ा जा सके। इसकी सब चल रही है, लेकिन बहुत ज़्यादा मुझे काम का लगता नहीं। जो मामला था वो कुल मिलाकर इतना ही था। ये इंजीनियरिंग और टेक्निकल इंस्टीट्यूट्स को रेगुलेट करने के लिए AICTE संस्था है, All India Council for Technical Education, उसने एक कमेटी बनाई थी, जो कमेटी ने ऐसा बोला था कि इंजीनियरिंग कॉलेज में वैसे एडमिशन लेने वाले बच्चों की संख्या कम हो रही है, तो अभी कुछ सालों के लिए नए कॉलेज खोलना बंद करो, उनको परमिशन मत दो क्योंकि वो सब खाली जाने वाला है। तो उसी हिसाब से अगले एक साल के लिए भी there will be no, they will not allow opening of new engineering colleges सिवाय कि कोई बहुत जोरदार प्रपोजल हो। फिर ये संसद लेजिस्लेचर में एक चीज़ होती है प्रिविलेज मोशन, यानी संसद के विशेषाधिकार का हनन हुआ हो ऐसा कुछ मामला। तो भारत के भूतपूर्व चीफ जस्टिस रंजन गोगोई, जो अभी राज्यसभा के मेंबर भी हैं, वो राज्यसभा में हाजिरी नहीं दे रहे और एक टीवी इंटरव्यू में उन्होंने ऐसा कहा कि मैं राज्यसभा में नहीं जाता क्योंकि वहाँ पर कोरोना सोशल डिस्टेंसिंग का चुस्ती से सख्ती से पालन नहीं होता, तो मुझे डर लगता है कि कोरोना हो, हो नहीं जाए। तो इस पर बाकी सब सदस्य नाराज़ है कि हम लोग आ रहे थे, आप क्यों नहीं आ रहे, तो उन्होंने प्रिविलेज मोशन दायर किया है। सीबीएसई का पेपर कैसे सेट होता है, उसके एग्जामिनर की क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, और वो गोधरा कांड वाला जो प्रश्न पूछा था उसे हटाया। फिर कल परसों में पूछा था कि महिला सशक्तिकरण के चलते महिला अपने पति की बात नहीं मानती, इसलिए बच्चे अपनी माँ की बात नहीं मानते, वो कैंसिल करवाए प्रश्न, वो सब चल रहा है, पर मेन चीज़ हम आगे ही देख चुके थे, नथिंग इंपॉर्टेंट। फिर पर्सन इन न्यूज़ में मिस यूनिवर्स का कंपटीशन जो इसराइल में हो रहा था, भारत की Harnaaz Sandhu को वो खिताब मिला है। Separately Time person of the year वो Elon Musk को मिला, जो कि टेस्ला इलेक्ट्रिक व्हीकल और स्पेस एक्स स्पेस कंपनी के साथ जुड़े हैं और सोशल मीडिया पर क्रिप्टो करेंसी की नौटंकी भी करते रहते हैं। हालांकि ये सब देख के शायद मार्क जकरबर्ग को मज़ा नहीं आया होगा, लेकिन सोचो कि Elon Musk को मिला और उसको नहीं मिला, उसको बहुत पहले मिला था, लेकिन आजकल वो मीडिया की डार्लिंग नहीं रहा। तो मतलब image management is also important, ये भी एक लीडरशिप क्वालिटी है कि लोग आपके बारे में क्या बोलते हैं, क्या रुख बनाते हैं। नौटंकी तो Elon Musk भी करता है, लेकिन लोग उसको इतना भी नफरत नहीं करते कि Time person of the year नहीं बन सके। एनीवेज, तो ये था आज का newspaper. See you next time.